Hello everyone, welcome back to Trustified, India's personal only, 100% blind testing certification program और आज के वीडियो में हम लोग आपको doping substances के result बताएंगे muscle nectar, whey protein isolate का, doping substance मतलब कि हम लोग ये जानने की कोशिश करेंगे कि कहीं इसमें anabolics याने की steroids तो नहीं डाला गया है तो ये जो product है, ये हमारी Trustified के 4 level testing को already pass कर चुका है जैसे कि मैंने Trustified Gold के पहले वीडियो में आप लोगों को बताया हुआ है कि हम 5th level की testing याने कि जो doping substances की testing है वो सिर्फ और सिर्फ उसी product में करेंगे जो हमारे 4 level testing को already pass कर चुका है तो ये बहुत सारे international certification है जो सिर्फ doping testing के basis पे ही अपना लोगो जो है प्रोड़क को देते हैं हमें वो सही नहीं लगता क्योंकि देखिए कोई भी प्रोड़क का डोप फ्री है so that doesn't means कि उस प्रोड़क में प्रोटीन सही होगा, amino spiking नहीं होगा, melamine spiking नहीं होगा, heavy metals नहीं होगा इसलिए हम लोग trustified gold में सिर्फ उन्हीं products को eligible करते हैं जो already trustified certified है मैं अब trustified के 4 level testing को जो certify कर चुका हो, जो pass कर चुका हो तो trustified gold मतलब एक all round certification हो गया, all rounder certification होगा, जो आपके 5 level के testing के business पे प्रोड़क को certify करता है तो जैसे कि मैंने आप लोगों को अपने पहले वोडियों बता था कि ये जो testing है, ये इंडिया में नहीं होती, हम लोग बाहर से करते हैं बहुत लोगों ने का कि इस लाब report में तो ये लिखा नहीं है, कि ये testing बाहर से होई है, तो अगर आप लोग गौर फरमेंगे, मैं screen पे फिर से lab report दिखा रहा हूँ, वहाँ पे आप लोग देखेंगे कि ये लिखा हुआ है, साफ साफ कि ये जो product है, ये analyze हुआ है, फ्रांस वो सारे steroids below LOQ पाए गए है, आप लोग चाहे तो screen pause करके देख सकते हैं, 24 घंटे बाद report summary भी जो है हम अपने website में upload कर देंगे, वहाँ भी आप देख सकते हैं, तो अभी क्योंकि जैसे मैं आप लोगों को एक overview दिखा रहा हूँ, report का, सारे इसमें जो doping substances है, वो below LOQ पाए अच्छा एक question का answer देना चाहता हूँ, जब हमने पहला वीडियो किया था, डोपिंग substances का, जो हमने avatar wave protein का किया था, avatar wave protein और avatar eye storage का, तो उसकी lab report बहुत लोगों ने देखके ये बोला कि सार, इसमें लिखा है below LOQ, तो below LOQ का मतलब कहीं ये तो नहीं कि steroids बहुत थोड़े से detect बहुत, you know, traces मिले हैं, steroids के, ऐसा तो नहीं है, तो उस चीज़ को clarify करने के लिए हमने जो है, laboratory को mail लिखा कि आपके जो है, doping substances के report में, जो steroids हैं, उसके result below LOQ आए हैं, तो क्या इसका मतलब ये तो नहीं है, कि steroids traces में detect हुए हैं, तो उनका mail आया, जो आप लोग मेरे screen पर भी द traces भी detect नहीं हुए हैं, मतलब उन्हें steroids minute quantity पर भी detect नहीं हुए हैं, उन्हें detect हुए ही नहीं है, पर उनका जो reporting format है, वो LOQ के form में ही आता है, इसी लिए as per the reporting format, वो लोग report below LOQ के form में ही देते हैं, तो guys ये था आज का video, hope जो हमारी doping testing के reports related आप लोग को question थे, उसके answer आप लो हैं, आपको एक सही supplement चुनने में काफी मदद कर रहा हो, अगर ऐसा है guys, तो please हमारे जो है channel को follow करें, और video को share करें, उन सभी दोस्तों के साथ, जो एक अच्छा supplement लेना चाहते हैं, सारे video share करें, channel के link share करें, अपना support दिखाईए, और एक बहुत ही छोटी से request है guys, अगर आप लोग हमारी testing को fund करना चाहते हैं, तो हमारे द्वारा certified किये हुए सारे supplement को, प्लीज हमारे website से ले, जो की है shop.trustified.in, at the end, please remember guys, if a supplement is not certified, then it's not certified, choose safe, be safe, thank you.